बिहार में होने वाले विधान परिषद चुनाव को लेकर जहां एन डी ए ने आपसी तालमेल से अपने सीटों की घोषणा कर दी है, वहीं गठबंधन में आपसी समझौते पर खींचातानी अभी भी जारी है। चौबीस सीटों पर होने वाले विधान परिषद के चुनाव में कांग्रेस लगातार छह से सात सीटों की मांग करती रही, लेकिन राजद उसे दो से तीन सीट से ही ज्यादा देने को तैयार नहीं था। इस बीच अब TEJSHWI YADAV के बयान ने साफ कर दिया है कि राजद कांग्रेस से अलग वाम दल के साथ मिलकर सभी चौबीस सीटों पर अपने उम्मीदवार लड़ाने की तैयारी कर ली है। हनीमून से वापस लौटे TEJSHWI YADAV ने पत्रकारों से के सवाल के जवाब में साफ कहा कि विधान परिषद चुनाव में कांग्रेस से कोई समझौता नहीं हुआ है और राजद ने सभी चौबीस उम्मीदवार तय कर दिए हैं। TEJSHWI YADAV ने कहा कि कांग्रेस का समर्थन केवल केंद्र की राजनीति में किया गया है। पिछले दिनों कांग्रेस प्रभारी भरत चरण दास ने मदन मोहना झा, अजित शर्मा और अखिलेश सिंह को तीन सदस्यता टीम को लालू से बात करने के लिए नियुक्त किया था, लेकिन टीम की लालू से कोई बात नहीं हो पाई। TEJSHWI YADAV के इस बयान के बाद कांग्रेस अभी लालू के बयान का इंतजार कर रही है। कांग्रेस का मानना है कि लालू कोई रास्ता जरूर निकालेंगे। राजद के विधान परिषद चुनाव में कांग्रेस से अलग लड़ने के सवाल पर कांग्रेस विधायक दल के नेता अजित शर्मा ने बताया कि हम लालू के जवाब का इंतजार कर रहे हैं। एन डी ए को हराने के लिए दोनों का साथ होना जरूरी है। अगर हमें अगर हमें सम्मानजनक सीटें नहीं मिली तो कांग्रेस के कई उम्मीदवार चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं।